अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक होंगे। सुबह का समय हो गया, यहाँ पर उठ गए। आज का ब्लॉगिंग में हम क्या क्या करेंगे आप लोग के पास शेयर करेंगे। अगर मेरा ब्लॉगिंग चैनल आप लोग का पसंद है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज हम ब्लॉगिंग चैनल में kitchen tips लेके आए, बहुत ही काम आने वाला है और बहुत ही आपका पैसा बचत होने वाला है। समय और पैसा आपका दोनों बचेगा। चलिए यहाँ पर हम पहला टिप्स दिखाते हैं बोतल लेकर के। यहाँ पर हम दो लीटर वाला बोतल लिए हैं, यहाँ पर थोड़ा सा हम बड़ा लिए हैं। बोतल को हम क्या करेंगे दिखाते हैं आप लोग को। वीडियो में बना रहेगा, स्किप मत कीजिएगा, तब जाके आप लोग को पता चलेगा यहाँ पर हम बोतल से क्या घर का जुगाड़ बनाएंगे। यहाँ पर हम एक मार्कर लेंगे और मार्कर में इस तरह करके दागी देंगे। दागी देने से क्या होगा, आपका बहुत ही अच्छी तरह से कटिंग होगा और आपका बहुत ही सुंदर बन करके तैयार भी हो जाएगा। और नहीं तो थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा तो अच्छा नहीं बनेगा। एक छोटा सा बोतल से आपका घर का बहुत ही पैसा भी बचत हो जाएगा और समय भी बहुत ही बचत हो जाएगा। अगर पैसा और समय आपका दोनों बचाना है किचन का तो इस तरह कीजिए, आपका घर का जुगाड़ बहुत ही आसानी से बन जाएगा और बहुत ही आसानी से आपका कोई भी सामान रह सकता है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मार्कर में हम लाइनिंग दे दिए हैं। अब यहाँ पर हम चाकू गरम करके जितना हम लाइनिंग दिए हैं उतना ही हम कट करेंगे। यहाँ पर थोड़ा सा हार्ड है, दो लीटर वाला बोतल है, उसीलिए यहाँ पर हम थोड़ा सा गर्म करके यहाँ पर हम कट लगाएंगे। इसमें बहुत ही अच्छी तरह से कट भी हो जाएगा और यहाँ पर टेढ़ा मेढ़ा कटिंग नहीं होगा, और नहीं तो ऐसे काटने से थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा होता है। अब देखिए यहाँ पर हम इतना छोटा सा हम कट लगा लिए हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा गरम चाकू से ऊपर से इस तरह करके हम स्मूथ जैसा कर लेंगे, जैसे मेरा हाथ में लगेगा नहीं, उसी तरह हम कर लेंगे। जो चाकू गरम है उसमें थोड़ा सा इस तरह करके हम घीस लेंगे, इसमें बहुत ही अच्छी तरह से यहाँ पर बैठ जाएगा बोतल का जो कटा हुआ है वो। अब यहाँ पर एक हम टेप लेंगे, इलेक्ट्रिक टेप। इसमें बहुत ही अच्छी तरह से सुंदर दिखबो करेगा और आपका बहुत ही अच्छी तरह से बन करके भी तैयार हो जाएगा। अब यहाँ पर हम टेप को हम निकाल करके हम दिखाते हैं क्या करना है। देखिए यहाँ पर जो हम कट लगाए हैं चारों तरफ यहाँ पर हम इलेक्ट्रिक टेप को हम डालेंगे, जितना हम कट किए हैं उतना हम डालेंगे। अब यहाँ पर इसी तरह हम कट कर करके और यहाँ पर हम सटा लेंगे। इसमें बहुत ही सुंदर भी दिखता है और आपका घर का जुगाड़ बन करके तैयार हो जाएगा। आप कोई भी सामान इसमें रख सकते हैं। बहुत ही काम आने वाला है आपका ये वाला। अब यहाँ पर देखिए अच्छी तरह से हम यहाँ पर चिपका लिए हैं, बहुत ही आसानी से चिपक भी जाता है। अब यहाँ पर हम और तीन जगह इसी तरह करके हम चिपका लेंगे। अब देखिए यहाँ पर हम चारों तरफ अच्छी तरह से चिपका लिए हैं। अब यहाँ पर दिखाते हैं आगे क्या करेंगे इसको। अब यहाँ पर क्या होता है, गर्मी का सीज़न में बहुत सारा चूहा कॉकरोच इधर उधर घूमते रहता है। तो इस तरह करके अगर रखिएगा आलू प्याज आपके पास जो है वो रख सकते हैं, पर यहाँ पर हम आलू और गाजर और लहसुन भर करके हम रखेंगे। आप चाहे तो टमाटर वगैरह जो भी है आपका पास इस तरह करके बना करके आप रख सकते हैं। कॉकरोच और चूहा बहुत जल्दी ये सब चीज़ खा जाता है, बहुत ही पैसा भी बर्बाद हो जाता है और किचन का बहुत ही लॉस हो जाता है। तो इस तरह करके रखिएगा तो आपका बहुत ही किचन का फ़ायदा भी होगा और आपका समय भी बहुत ही बचेगा। अब देखिए यहाँ पर हम जितना भी मेरा आलू लेगा सब हम यहाँ पर डाल देंगे और अच्छी तरह से यहाँ पर सेपरेट रहेगा, नहीं आपका नुकसान होगा, नहीं आपका पैसा बर्बाद होगा। अगर ये वाला टिप्स आप लोग का अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप लोग जो लाइक करते कमेंट करते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है, लगता है मेरे साथ एक परिवार जुड़ गया उसी तरह। अब देखिए यहाँ पर हम गाजर और लहसुन और आलू को हम डाल दिए। अब यहाँ पर हम ढक्कन बंद करके रख देंगे। अब जब हमको इस्तेमाल करने का रहेगा, बनाने का सब्ज़ी चाहे कुछ भी चीज़, तो यहाँ से निकाल करके हम बना सकते हैं। और नहीं यहाँ पर कॉकरोच घुसेगा और नहीं आपका चूहा खाएगा, बहुत ही सुरक्षित रहेगा यहाँ पर और बहुत ही आपका पैसा भी बचत हो जाएगा। अगले टिप्स के लिए हम आगे बढ़ते हैं बोतल लेकर के ही। यहाँ पर हम एक बोतल फिर से लिए हैं। ये बोतल थोड़ा सा फ्रेश नहीं है, थोड़ा सा यहाँ पर मुड़ा हुआ है। अब यही वाला हम घर का जुगाड़ बना करके हम दिखाते हैं। ये भी बहुत ही किचन का आपका फ़ायदा होगा और बहुत ही आसानी से भी बन करके तैयार भी हो जाएगा। अब यहाँ पर हम ऊपर वाला पार्ट को हम कट लगा लेंगे और उसके बाद दिखाते हैं क्या करेंगे। ये बहुत ही काम आने वाला है किचन का। अक्सर क्या होता है, जब इस तरह करके बोतल हो जाता है खाली, बिसलेरी वाला पी करके हम लोग ऐसे ही फेंक देते हैं, लेकिन ये बहुत ही काम आने वाला है किचन का। अब देखिए यहाँ पर हम ऊपर वाला पार्ट को हम कट लगा लिए हैं। अब यहाँ पर इसको क्या करेंगे दिखाते हैं। थोड़ा सा ये बोतल टेढ़ा मेढ़ा है, इसको हम अच्छी तरह से सीधा कर लेंगे। अब यहाँ पर हम एक बेलन लेंगे, बेलन को घुसा करके इस तरह करके हम सीधा कर लेंगे। बेलन से बहुत ही अच्छी तरह से जो टेढ़ा मेढ़ा रहता है वो अच्छी तरह से सीधा हो जाएगा। कि यहाँ पर अच्छी तरह से सीधा भी हो गया है। अब यहाँ पर हम क्या रखेंगे दिखाते हैं। अक्सर क्या होता है, हम लोग मार्केट से टमाटर वगैरह जो भी लाते हैं ख़रीद के तो बाहर में रख देते हैं। गर्मी का सीज़न में बहुत जल्दी ख़राब भी हो जाता है और इसका चमड़ा जो है वो सिकुड़ जाता है। तो एक बोतल काट के इस तरह करके रखिएगा तो आपका टमाटर एकदम फ्रेश भी रहेगा और नहीं आपका पैसा बर्बाद होगा।
फ्रिज में ज़्यादा जगह नहीं रहता है गर्मी का सीज़न के कारण में, तो इस तरह करके आप कहीं साइड में रख दीजिए, बहुत ही आसानी से रह जाएगा और आपका टमाटर एकदम फ्रेश रहेगा। लगेगा भी हम सब्जी मार्केट से ख़रीद के लाएँ, एकदम उसी तरह फ्रेश रहेगा। गर्मी का सीज़न में बहुत सारा फ्रिज में सामान रहता है तो लगता है क्या करें क्या नहीं, तो इस तरह कीजिएगा। अगले टिप्स के लिए हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम बोतल लेकर के ही दिखाते हैं। यहाँ पर हम पहले से ही कट करके एक बोतल रखे थे, उसी को हम घर का जुगाड़ बनाएंगे और बहुत ही आसानी से बन करके तैयार भी हो जाएगा। एक पैसा आपका खर्च नहीं होगा और नहीं आपका इस यहाँ पर मेहनत लगेगा ज़्यादा। यहाँ पर हम ऊपर वाला साइड में दो जगह होल करेंगे। यहाँ पर हम गरम करके होल कर रहे हैं। इसमें बहुत ही आसानी से होल भी हो जाएगा और बहुत ही सुंदर भी आपका घर का जुगाड़ बन करके तैयार हो जाएगा। अब यहाँ पर हम पीछे वाला जो साइड है बोतल का, उसको भी हम छोटा-छोटा होल कर लिए हैं। देखिए होल इसलिए किए हैं कहा कि यहाँ पर बहुत ही किचन का सामान भी रहेगा। अब यहाँ पर हम एक चूड़ी लेंगे। चूड़ी को हम पहले से एक कट लगा लिए थे, यहाँ पर हम दूसरा कट लगाएंगे। यहाँ पर आधा चूड़ी का ही जोड़ ज़रूरत है, यहाँ पर पूरा चूड़ी का ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर हम फिर से यहाँ पर हम कट लगा लेंगे और आधा चूड़ी से यहाँ पर हम कैसे घर का जुगाड़ बना करके हम तैयार करेंगे दिखाते हैं आप लोगों को। पर जो हम होल किए थे उसी में हम चूड़ी को घुसाएंगे। अब यहाँ पर देखिए एक साइड हम घुसा लिए हैं, दूसरे साइड भी हम घुसाएंगे। अक्सर क्या होता है, छोटा-छोटा जो बच्चा रहता है वो बरस करके ऐसे ही इधर-उधर फेंक देता है, लेकिन ये वाला बहुत ही जुगाड़ बन करके तैयार हो गया है और बहुत ही सुंदर भी दिखेगा आपका जुगाड़, बहुत ही काम आने वाला है और बहुत ही आपका पैसा भी बचत होगा। अगर यही वाला हम मार्केट जाते हैं ख़रीदने तो बहुत सारा पैसा भी ले लेता है, लेकिन यहाँ पर एक पैसा भी आपका खर्च नहीं होगा और नहीं ज़्यादा मेहनत लगेगा और बहुत ही आसानी से बन करके तैयार भी हो जाएगा। अगर ये वाला टिप्स आप लोग का अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप लोग जो लाइक करते कमेंट करते तो बहुत ही अच्छा लगता है। अब देखिए यहाँ पर हम चूड़ी को अच्छी तरह से पैक कर लिए हैं और अच्छी तरह से यहाँ पर हम दबा लिए हैं। अब यहाँ पर हम टांग लिए हैं, देखिए इस तरह करके टांग देना है और जो भी बरस वरस रहता है बच्चा लोग को यहाँ पर रख दीजिए, आसानी से यहाँ से निकाल करके आप बच्चे को दे सकते हैं, चाहे बच्चे भी ले सकता है। अब देखिए यहाँ पर कितना सुंदर दिख भी रहा है। अगर यही वाला अभी जाते हैं मार्केट ख़रीदने बरस रखने वाला तो बहुत ही पैसा भी ले लेता है और ये बिना पैसा का ही इतना सुंदर घर का जुगाड़ बन करके तैयार हो गया है। बरस रखिए चाहे कोलगेट रखिए चाहे जो भी है आपका पास वो रख सकते हैं यहाँ पर। अगर ये वाला टिप्स अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा।
देखिए यहाँ पर कितना सुंदर बन करके तैयार भी हो गया और नहीं आपका यहाँ पर समय लगा और नहीं पैसा खर्च हुआ। अगर किचन का पैसा बचाना है तो इस तरह कीजिए, बहुत ही आपका किचन का पैसा बचेगा। अगले टिप्स के लिए हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम फिर से एक बोतल लिए हैं। अब यहाँ पर हम बोतल को क्या करेंगे दिखाते हैं। वीडियो में बना रहिएगा, स्किप मत कीजिएगा, तब जाके आप लोग का पता चलेगा। तो यहाँ पर हम क्या बनाएंगे घर का जुगाड़। अब यहाँ पर ऊपर वाला जो प्लास्टिक है उसको हम निकाल लेंगे और ये वाला बहुत ही आपका किचन का पैसा बचत होगा और बहुत ही आपका समय भी बचेगा। अब यहाँ पर बोतल को हम आधा आधा जैसा कट लगाएंगे। यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर हम छोटा करेंगे, ज़्यादा बड़ा नहीं हम कट लगाएंगे। अब देखिए यहाँ पर हम बीच बीच में हम कट लगा लिए हैं, बहुत ही आसानी से कट लग जाएगा। यहाँ पर बिसलेरी का बोतल है, थोड़ा सा नरम रहता है, एक लीटर वाला, इसीलिए यहाँ पर हम बिना गर्म किए चाकू से कट लगा लिए हैं। अब देखिए अच्छी तरह से कट भी हो गया है। यहाँ पर कट एकदम अच्छी तरह से लगाना है, जैसे यहाँ पर टेढ़ा मेढ़ा नहीं रहना चाहिए, एकदम बराबर रहेगा, तब जाके आपका बहुत ही सुंदर घर का जुगाड़ बन करके तैयार हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हम अच्छी तरह से कट लगा लिए हैं और यहाँ पर हम देखिए छेदा भी कर लिए हैं पीछे वाला साइड में, और यहाँ पर भी छेदा कर लिए हैं और इस साइड भी हम छेदा कर लिए हैं। ये बहुत ही सुंदर बन करके तैयार भी हो जाएगा और जितना भी आपका किचन का सामान है यहाँ पर एकदम आसानी से रह जाएगा। पर हम क्या करेंगे, बोतल को दिखाते हैं किस तरह यहाँ पर हम जुगाड़ बना करके हम तैयार करेंगे और कैसे हम यहाँ पर सामान रखेंगे वो भी हम दिखाएंगे, आप लोगों को पास शेयर करेंगे। अब देखिए यहाँ पर हम एक रस्सी लिए हैं और रस्सी को हम दोनों साइड जो हम छेदा किए हैं उसको हम फंसा लेंगे और उसके बाद यहाँ पर हम दिखाते हैं इसको कैसे रखना है। पूरा किचन का सामान वो बहुत ही आसानी से रह जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हम एक साइड गांठ लगा लिए हैं। गांठ को अच्छी तरह से लगाना है, जैसे खुलेगा नहीं, एकदम टाइट करके लगाना है। अब यहाँ पर हम दूसरे साइड भी इसी तरह हम धागा को हम फंसा लेंगे और फिर से यहाँ पर हम गांठ लगाएंगे। यहाँ पर हम थोड़ा सा कट लगा लेंगे, जितना हमको ज़रूरत है उतना ही हम रखेंगे। अब देखिए यहाँ पर हम इतना लंबाई से हम रखेंगे और यहाँ पर हम कट लगा लेंगे। ज़्यादा लंबाई हम नहीं रखेंगे, छोटा सा रखेंगे। अब देखिए यहाँ पर हम इधर वाला भी हम घुसा लेंगे। ये बहुत ही सुंदर बन करके तैयार हो जाएगा किचन का जुगाड़ और बहुत ही आपका किचन का फ़ायदा भी होगा और बहुत ही आपका पैसा भी बचत हो जाएगा। अगर किचन का पैसा बचाना है और समय बचाना है तो इस तरह करके घर का जुगाड़ बनाइए, बहुत ही आसानी से बन जाएगा और आपका बहुत ही पैसा बचेगा। अब देखिए यहाँ पर हम गांठ इस साइड भी लगा लिए हैं और अच्छी तरह से गांठ लगाना है दोनों साइड। अब देखिए अच्छी तरह से लग गया है। अब यहाँ पर हम क्या-क्या सामान रखेंगे दिखाते हैं। अक्सर क्या होता है, छोटा-छोटा जो बच्चा रहता है तो चम्मच उम्मच इधर उधर फेंक देता है। कभी-कभी क्या होता है, खोजने से भी मिलता नहीं है, रहता है चम्मच का, तो इधर उधर ढूंढते ढूंढते परेशान हो जाता है, लेकिन मिलता ही नहीं है। या तो कहीं बच्चे लोग फेंक देता है या तो कहीं बर्तन का पीछे छिपा हुआ रहता है। तो इस तरह करके किचन का जुगाड़ बनाइए और बहुत ही सुंदर यहाँ पर चम्मच उम्मच जो भी आपका पास है, चाटू वगैरह जो भी है, यहाँ पर अच्छी तरह से रह जाएगा। फिर क्या होता है छोटा छोटा जो सामान रहता है तो इधर उधर खोजने से मिलता नहीं, तो इस तरह करके रखिए घर का जुगाड़। बहुत ही सुंदर बन करके तैयार भी हो गया है और नहीं आपका चम्मच खोएगा और नहीं आपका जब आपका ज़रूरत पड़ेगा तो यहाँ से निकाल करके आप चम्मच का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। चम्मच का बहुत सारा काम रहता है। अब यहाँ पर हम जहाँ मेरा बेसिन है वहाँ पर हम टांग दिए हैं, यहाँ पर हम धो करके रख देंगे, फिर हम यहाँ से निकाल करके हम इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर ये वाला टिप्स आप लोग का अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा Soni Home Vlogs चैनल में। फिर अगले टिप्स हम इसी तरह लेकर के आएंगे।